चलिए तो बिहार के मौसम की बात कर लेते हैं एक बार फिर से बिहार में मौनसून अख़ीव हो गया है और मौसम बभा के और से बिहार के 24 जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है 24 जिलो में जो है वो बारिश हो सकती है मौनसून के एक बार फिर से अक्टिव होने की खबर हम आपको बता रहे हैं और आकाशिय बिजली गिरने की भी संभावना जो है वो व्यक्त की गई है इसके साथ ही को जिलो में जो है वो भारी बारिश भी हो सकती है मौसम विग्यान के इंदर के मताबिक मौनसून, टर्फ, राजस्थान, उत्तर प्रदेश से होते हुए बंगाल के खाड़ी की ओर जा रही है सिप्रदेश के दक्षणी इलाकों में बारिश की शंभावना है वहीं 13 सितंबर से दक्षिन और उत्तर बिहार के कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है जिन जिलों में बारिश होगी अगर वो हम आपको बताएं तो पटना, भागलपूर, बाका, जमूई, मुंगेर, खगडिया, शेकपूरा, लखी सराय, बेगू सराय, नवादा, गया, नालंदा, जहानाबाद, और अरवल, भोजपूर, भकसर, कैमू, रोहता, सारन, सीवा गोपाल गंज, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण में मौसम वभाग ने बारिश का नुमान व्यप्त किया है विवेक हमारे सायोगी अधिक जौनकारी के साथ फोलाइन पर जुड़े हुए हैं विवेक 24 जिले बिहार के ऐसे हैं जिनके लिए मौसम वभाग ने अलर्ट जारी किया है और इन 24 जिलों में भारी बारिश हो सकती है आने वाले दिनों में क्या पड़ेट आपके पास? मौसम विवाग ने अगले 24 गंटे के लिए और जो कही जा तो कई जिलों में बारिश की चतावनी जारी किया साथ जो बिहार के 24 जिले हैं जहां पर अलर्ट जारी की गई है जो उत्री बिहार के कई जिले हैं पश्चमी चंपारनों बेतिया हो जो इसके साथ साथ बात कर जाते हो दक्षनी बिहार के कई जिले हैं गया है और अंगावाद ना लंदा ऐसा जो तमाम जो जिले हैं जिले के लिए लड़ जारी किया गया लेकिन जो शूबर से जो देखी जा तो मौसम में थोड़ा सा जो है जो रुख बजला है कि बारिश बारिश नहीं हुई इसके बज़ा से जो कई जो फसले हैं फसले पर भी जो किसानों के समझ से उत्पन हो रही है इसे में लेकर जो मौसम विभाग ने जो जारिया देश किए और इसे में बिहार के 24 जिलों में आज बारिश होनी के असारा सुबह से कई जिलों में बारिश की चेतावनी जारी की गई है और आज सुबह से भी जो अगर हम मौसम की मिजाज को देखे तो वो राजधानी पट्टा सहीत बिहार के कई हिस्सों में बदला हुआ है और बिहार में एक बार फिर से मौन सून एक्टिव होता हुआ नजर आ रहा है बहुत बहुत आपका धन्यवाद विवेख हमारे साथ जूड़ने के लिए तमाम जानकारियों के लिए झाल